हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 15 अप्रैल और आज के इस वीडियो में हम 15 अप्रैल से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। लेकिन उसके पहले आज क्या है भाई, 15 अप्रैल है, मेरे लिए तो बड़ा ही खास दिन है। क्यों खास है? क्योंकि आज है हमारे इस चैनल का बर्थडे, पहला बर्थडे। कैसे? क्योंकि आज ही के दिन से जस्ट एक साल पहले 15 अप्रैल 2022 से मैंने अपने इस पर्सनल प्लेटफॉर्म से आप लोगों को करंट अफेयर की क्लासेस प्रोवाइड कराना शुरू किया था। इसके पहले आप मुझे डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर देख रहे थे, तो पर्सनल चैनल पर तो एक साल कंप्लीट हो चुके हैं। आप में से काफी सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो मुझे इस चैनल पर डे वन से फॉलो कर रहे हैं, कुछ ऐसे भी होंगे जो बीते 3-4 सालों से फॉलो कर रहे हैं और कुछ ऐसे भी होंगे जो अभी नए-नए मुझे जान रहे हैं, जो मेरे इस चैनल पर नए हैं। तो हाथ जोड़कर आप सभी का अभिनंदन है, स्वागत है मेरे इस चैनल पर। हमारा जो फैमिली है 80,000 क्रॉस कर चुका है, 80,000 की फैमिली हमारी कंप्लीट हो चुकी है यूट्यूब पर, और Telegram पर भी 35,000 सब्सक्राइबर ये कंप्लीट हो चुके हैं। ये सब कुछ आपका प्यार और आभार है जो कि मैं इतनी दूरी तक आ सकी हूँ, वरना तो मैं तो छोटी मोटी टीचर थी, मुझे कोई जानता नहीं था। सिर्फ आप लोगों के सपोर्ट के कारण ही हमारी जो यात्रा है आगे बढ़ते ही जा रही है और भगवान करे और भी ऊंचाई तक पहुंचे। देखिए, बीते एक साल में ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि मैंने आपको कोई मोटिवेशनल कोट्स बोला हो या बीच में किसी तरह का प्रमोशन किया हो। मैं सीधे करंट अफेयर का वीडियो शुरू करती हूँ, बीच में और कोई हम बकवास करते भी नहीं हैं और 15 से 20 मिनट में डेली आप लोगों के लेक्चर्स कंप्लीट हो जाते हैं। लेकिन आज बड़ा दिल कर रहा है आप लोगों से एक दिल की बात कहने का, इसलिए एक मिनट का समय लूंगी आप लोगों का। ये तो मेरा बड़ा फेवरेट कोट है यदि आप कहें तो। अमृता प्रीतम जी के शब्द हैं कि जीवन जो है ना ये बड़ा अजीब होता है। इसमें कई बार क्या होता है कि उसकी परतों में हम जिस रंग को खोजते हैं वो तो नहीं निकलता, लेकिन कोई ऐसा रंग निकल जाता है जो उससे भी अधिक खूबसूरत होता है। इसका जीता जागता एग्जाम्पल, जीता जागता एक्सपीरियंस मैं खुद अपनी लाइफ में महसूस कर रही हूँ। आप सभी स्टूडेंट हैं, एस्पिरेंट हैं, किसी न किसी एग्जाम की तैयारी तो कर ही रहे होंगे और मैं बेहतर समझ सकती हूँ क्योंकि मैं भी स्टूडेंट रही हूँ। जिस लेवल का फ्रस्ट्रेशन हम फील करते हैं during the preparation, during the exam, इतना ज़्यादा हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि समझ ही नहीं आता अब क्या करें। काफ़ी सारे लड़के ऐसे होंगे, फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, फाइनेंशियल सिचुएशन अच्छी नहीं होगी, कुछ लड़कियां ऐसी होंगी जो मतलब एज का दिक्कत आ रहा होगा कि भाई इतने साल से तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम नहीं निकल रहा है और मैरिज का भी प्रेशर आ रहा होगा। ये मैं बेहतर रिलेट कर सकती हूँ, चाहे आप लड़के हों या लड़की हों। आप एस्पिरेंट हैं तो डेफिनेटली ये जो सिचुएशन है आपकी लाइफ में बने रहती है, है ना, ऑब्वियस है। देखिए, मैं आपको यही कहना चाहूंगी कि कई बार हम किसी चीज़ के पीछे हाथ धो करके पड़े रहते हैं कि ये चीज़ हो जाए, हो जाए, हो जाए, तब भी नहीं होती, तो हम गुस्सा निकालते हैं कि किस पर गुस्सा निकालें, मेहनत ही तो करनी है, कर रहे हैं तब भी रिजल्ट नहीं मिल रहा है। भगवान चाहते भी तो यही है ना कि जो मेहनत करता है फल उसी को मिलता है, तब भी हमें फल नहीं मिल रहा है। देखिए, मैं आपको एक ही बात कहूंगी, सिर्फ एक लाइन में, आप किसी चीज के पीछे लगे हैं और एकदम शिद्दत के साथ लगे हैं कि हो जाए, तब भी यदि नहीं हो रहा है तो आप स्टैम्प पेपर पर लिख करके मुझसे ये ले लीजिए कि डेफिनेटली जो भगवान है लाख गुना बेहतर चीज आपके लिए सोच करके रखा है, उससे कहीं गुना बेहतर आपके साथ होने वाला है। तो बस पेशेंस रखिए। ये चीज़ें मैंने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस करी है और इसलिए ही देखिए वो कहते हैं ना कि जो चीज़ें बीत चुकी होती है, जिस पर बीत चुकी होती है वही समझ पाता है। तो मुझ पर बीत चुकी है इसलिए मैं समझ सकती हूँ कि भाई जो चीज़ हम चाह रहे हैं चाह रहे हैं चाह रहे हैं नहीं हो रही है, एग्जाम में हमारा बेहतर नहीं हो पा रहा है, जिस लेवल का हम चाह रहे हैं नहीं हो पा रहा है, आप ये समझ लीजिए उससे भी बड़े लेवल के लिए, उससे भी बड़ी पोस्ट के लिए, बड़ी उपलब्धि के लिए भगवान ने आपको चुन के रखा है। तो बस फेथ रखिए और आप मान के चलिए कि आप जो चीज़ें पढ़ रहे हैं, जिस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, पढ़ा हुआ कभी भी वेस्ट नहीं जाता है, मतलब नहीं जाता है। जीवन में कहीं ना कहीं काम आएगा भी, आएगा ही, आएगा भी नहीं, आएगा ही, हंड्रेड परसेंट आएगा। और शायद आपको मेरी ये बात समझ में ना आए, जब एक्चुअल में चीज़ें आपके साथ लाइफ में होने लगेंगी ना, प्रत्यक्ष रूप से आप चीज़ों को होता अपने साथ देखेंगे, तब इस चीज़ को आप रिलेट कर पाएंगे कि हाँ मैंने ये चीज़ें कही थी, है ना। तो ऑल the best आपके जितने भी एग्जाम्स होने वाले हैं सभी को ढेर सारा प्यार, और आप लोग जिस तरह से चैनल को सपोर्ट करते आ रहे हैं वैसे ही करते रहिए। और मैंने कहा था कि भाई चैनल के हैप्पी बर्थडे के दिन हम अपना कोर्स लॉन्च करेंगे। कोर्स नहीं है एक्चुअल में, सॉरी कोर्स नहीं बोलना चाहिए, करंट अफेयर की फाइल मैंने कहा था सिक्स मंथ की प्रोवाइड करा दूंगी। इसमें मैंने कुछ चेंजेस किए हैं। मैं चाह रही हूँ कि आप लोगों को एक साल का डेटा मिल जाए। एक साल के करंट अफेयर का काम पचास परसेंट पूरा हो चुका है। मुझे लगता है दस दिन मैक्सिमम लगेंगे ये फाइल कंप्लीट होने में। पीपीटी जो है इसकी आपको पीपीटी ई बुक ई बुक है, पीपीटी नहीं है, ये आपको 25 तारीख तक मिल जाएगी, है ना। तो इस पर काम कर रहे हैं। मैंने टाइपिस्ट को कंटेंट भेजना शुरू किया था, 50 परसेंट काम कंप्लीट हो चुका है। बेहतरीन तरीके से ये फाइल, ये ई बुक है, आप लोगों तक प्रोवाइड कराई जाएगी। थोड़ा सा वेट करेंगे इसके लिए। और चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। मैं चाह रही हूँ कि आज ना आप लोगों के लिए लाइव आ जाऊं यूट्यूब पर, देखते हैं दूसरे ही चैनल जो मेरा है ऑफिशियल चैनल, उस पर लाइव आके कुछ हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। बहुत टाइम हो गया, चलिए रिविजन कर लेते हैं। हाल ही में किस बिजली कंपनी ने बांग्लादेश में बिजली की सप्लाई शुरू की है? अडानी पावर ने। जालियांवाला बाग हत्याकांड के रिसेंटली 104 साल पूरे हुए हैं 13 अप्रैल को। भीमराव अंबेडकर जी की जयंती 14 अप्रैल को मनाई गई। पहली अंडर वाटर ट्रेन का जो ट्रायल हुआ है ये कोलकाता में हुगली रिवर पर किया गया है। सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी बने हैं और सबसे कम में इसमें है ममता बनर्जी। और किस राज्य के हस्तशिल्प उत्पाद, तो देखिए मध्य प्रदेश का जो डिंडोरी की गोंड पेंटिंग है, ग्वालियर की कालीन है और उज्जैन का बाटिक प्रिंट है, इसे जीआई टैग मिला है। World energy transition outlook report जो कि जारी किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय नवीकरणीय ऊर्जा एजेंसी के द्वारा। बिहार खादी हस्तशिल्प और हैंडलूम के एम्बेसडर मैथिली ठाकुर बने हैं। ये सभी क्वेश्चंस हम लोगों ने कल पढ़ ही लिए थे, तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा पहला सवाल। हाल ही में किस राज्य के सुहलेवा पक्षी अभ्यारण्य में बाघों का पहला फोटोग्राफिक प्रमाण ये दर्ज किया गया है। तो ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। कई बार एग्जाम में ऐसा पूछ लिया जाता है कि चर्चे में रहा जो सुहेलवा अभ्यारण्य है ये किस राज्य में स्थित है, तो ये कहाँ स्थित हो जाएगा? सीधे सीधे आंसर है इसका, ये स्थित हो जाएगा मध्य प्रदेश, सॉरी मध्य प्रदेश नहीं, उत्तर प्रदेश में। मतलब कि उत्तर प्रदेश के जो नेशनल पार्क है, टाइगर रिजर्व है, यहाँ तो कई बार बाघ देखे गए थे, लेकिन ऐसा पहली बार हो रहा है कि सुहेलवा अभ्यारण्य में कोई बाघ देखे गए हैं और इसके मतलब फोटोग्राफी साक्ष्य भी इसके दर्ज किए गए हैं, है ना। अभी देखो कुछ दिन पहले ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो बाघ सर्वे रिपोर्ट रिलीज की थी, इसमें क्या बताया गया है कि टोटल भारत में बाघों की संख्या थ्री वन सिक्स सेवन है, है ना, तीन हजार एक सौ सड़सठ है। जो पिछली टाइगर सर्वे रिपोर्ट थी ना, इसमें उत्तर प्रदेश में जो बाघों की संख्या है एक सौ तिहत्तर बताई गई थी। पिछली बाघ सर्वे दो हज़ार अठारह में एक सौ तिहत्तर बाघ थे यूपी में, तो इसमें पीलीभीत में देखे गए थे, दुधवा में देखे गए थे, अमनगढ़ में भी देखे गए थे। अभी एक नया क्षेत्र जो दर्ज किया गया है बाघों के लिहाज से, ये सुहेलवा अभ्यारण्य है। सुहेलवा अभ्यारण्य ये उन्नीस सौ अट्ठासी में वन्य जीव अभ्यारण्य है जो कि ये घोषित किया गया था। ये उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती, बलरामपुर और गोंड जिले में स्थित हो जाएगा। ठीक है, ये लगभग चार सौ बावन, फोर फिफ्टी टू वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। भारत और नेपाल की सीमा पर स्थित है। श्रावस्ती यदि आप देख पा रहे हैं, श्रावस्ती बलरामपुर, है ना, तो भारत नेपाल की सीमा पर यह स्थित है और अपने प्राकृतिक संसाधनों के लिए जाना जाता है। बेसिक चीजें आज उत्तर प्रदेश की डिस्कस नहीं करेंगे भाई, मतलब कि जो स्टैटिक फॉर्म में मैं आपको बताती हूँ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, कुछ टाइगर रिजर्व मैंने लिख रखे हैं, जैसे कि अमनगढ़, पीलीभीत, दुधवा, तीन आप पढ़ते ही थे। रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को यदि आप पढ़े ना, तो रानीपुर भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व भी है, उत्तर प्रदेश से ही आप इसे रिलेट कर सकते हैं। ऑप्शन की तरफ चलते हैं, टाइगर रिजर्व से ही या नेशनल पार्क से जो आप रिलेट कर पाए, राजस्थान में भरतपुर में केवलादेव नेशनल पार्क है। ये पिछले साल इसलिए चर्चे में आया था क्योंकि पहली बार भारत में किसी नेशनल पार्क में अफ्रीका की बोमा तकनीक का प्रयोग किया गया था, तो ये राजस्थान का केवलादेव नेशनल पार्क ही है। मध्य प्रदेश से यदि रिलेट करोगे तो कुनो नेशनल पार्क, जहां आठ नामीबियाई चीते पिछले साल छोड़े गए थे और अभी बारह साउथ अफ्रीका से लाए गए चीते छोड़े गए हैं। इसमें से एक जो है मादा टाइगर शशा, इसकी मौत हुई है कुछ दिन पहले ही। पेरियार टाइगर रिजर्व केरल से रिलेट करोगे, क्यों चर्चे में आया था? क्योंकि मैनेजमेंट मैनेजमेंट के मामले में या रख रखाव के मामले में सर्वश्रेष्ठ टाइगर रिजर्व यही चुना गया है भारत का। किस राज्य ने जानवरों के लिए संजीवनी नामक परियोजना शुरू की है? तो इसकी शुरुआत हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा है की गई है। इसके तहत छोटे डेयरी किसानों और पशुपालकों को उनकी आजीविका के लिए सहायता दी जाएगी। इसका पर्पस है पशुओं की गुणवत्तापूर्ण उपचार के समय डिलीवरी सुनिश्चित करना।
स्वास्थ्य सेवाएं पशुओं की किस तरह की स्वास्थ्य सेवाएं, जैसे कि कृत्रिम गर्भाधान, इनकी दवाइयाँ, इनका वैक्सीनेशन, इनका बांझपन टेस्टिंग इसकी, और किसानों को लाभान्वित करने के लिए इसमें यात्रा की अतिरिक्त लागत को बचाना है। ठीक है, तो संजीवनी संजीवनी नाम से ये जो परियोजना शुरू की गई है, इसके लिए जो यहाँ का पशुपालन विभाग है ये मोबाइल वैन तैयार करेगा, सीधे पशुपालकों तक पहुंचेगा और इनकी स्वास्थ्य सेवाओं को पहुंचाएगा। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला, ग्रीष्मकालीन राजधानी, अच्छा माफ कीजिएगा, हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला ही हम पढ़ते हैं, कंफ्यूज नहीं कर रही हूँ यहाँ पर। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला बने हैं। हिमाचल प्रदेश ना ई परिवहन और ई कैबिनेट नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य है। हिमाचल प्रदेश में ही स्थित है अटल टनल, पहले जिसका नाम रोहतांग टनल था। अटल टनल इसे बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर अवार्ड मिल चुका है। इसके अलावा इसके अलावा आप क्या रिलेट करोगे? <clears throat> हिमाचल प्रदेश का कुछ तो फैक्ट हमने पढ़ा है। देखो, अभी तक भारत में हींग की खेती नहीं होती थी, पहली बार की जा रही कहाँ से? तो लाहौल स्पीति में भारत में पहली बार हींग की खेती की जा रही है। इसके अलावा कुछ लेक्स मैंने आप लोगों को बताई है, चंदा मामा सूरज मामा से रिलेट करके, सूरज ताल, चंद्र ताल और रेणुका लेक। अच्छा, आप लोगों को ये तो नहीं लग रहा है कि आज मैंने स्टार्टिंग में थोड़ा टाइम ले लिया इसलिए जल्दी जल्दी स्किप कर रही हूँ? ऐसा नहीं है भाई, चलो आज का वीडियो लंबा हो भी जाए कोई दिक्कत नहीं है। फैक्ट मिस करती हूँ तो लगता है कुछ छूट गया, दो तीन यहाँ से बता ही देती हूँ उत्तर प्रदेश के। देखो, भारत का जो तैंतीसवां हाथी अभ्यारण्य बना था ना, ये तराई हाथी अभ्यारण्य था, ये उत्तर प्रदेश का ही था। एक तो ये आपने रिलेट कर लिया। नॉर्थ इंडिया का पहला डेटा सेंटर जिसका उद्घाटन योगी आदित्यनाथ ने किया, तो कहाँ किया? तो ये ग्रेटर नोएडा में किया, ग्रेटर नोएडा में। और सबसे ज्यादा अमृत सरोवर का निर्माण है न जो, ये यहीं पर किया गया है। तो बस तीन ही फैक्ट यहाँ से सफिशिएंट होंगे। अब हम यहाँ ऑप्शन को डिस्कस कर लेते हैं। उत्तराखंड, यहाँ उत्तराखंड राज्य का पहला मदर मिल्क बैंक ये स्थापित किया गया। अरुणाचल प्रदेश में भी हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की शुरुआत की गई है। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम क्यों की गई है मैंने आपको बताया ही है ऑलरेडी। और भाई मध्य प्रदेश में भाई चर्चे में है लाडली बहना योजना, इसके पहले लाडली लक्ष्मी योजना है ना। रोगाली बिहू फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो ये असम में मनाया जाने वाला फेस्टिवल है। मतलब कि ना देश के अलग अलग हिस्सों में जो नया साल है इसे अलग अलग नाम से मनाया जाता है। जैसे कि सेम जो फेस्टिवल है ये केरल में विशु नाम से, वैसाखी या वैसाखड़ी के नाम से पंजाब में, नमा वर्षा पश्चिम बंगाल या बांग्लादेश में, रोगाली बिहू असम में, पुंदुर्थ पिरुप्पु तमिलनाडु में इस नाम से मनाया जाता है। तो इसे बोहाग बिहू फेस्टिवल भी कहा जाता है। यदि बिहू बिहू लिखा है, चाहे वागाली बिहू हो, बोहाग बिहू हो, माघ बिहू हो या मगदर बहु, कटी बिहू भी आप पढ़ते होंगे। तीन तरह से है बेसिकली। देखिए, बोहाग बिहू, माघ बिहू और कटी बिहू, है ना। तो बिहू बिहू आ रहा है, ये सभी असम वाले क्षेत्र से हो जाएगा। असम की राजधानी दिसपुर, मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा हो जाएंगे। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है, यहाँ अभी हाल ही में प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने दौरा किया था और यहाँ गज महोत्सव का उद्घाटन किया था। भारत की सबसे लंबी क्रूज सर्विस ये बनारस से लेकर के असम के डिब्रूगढ़ के बीच ही चलाई गई थी। फेस्टिवल यदि आप रिलेट करोगे तो नुआखाई फेस्टिवल फसलों का त्यौहार है, ओडिशा में मनाया गया। यदि आप रिलेट करोगे तो तमिलनाडु में एक जल्लीकट्टू फेस्टिवल मनाया जाता है। इसके अलावा पोंगल भी आप तमिलनाडु से पढ़ेंगे, जबकि ओणम फेस्टिवल आप कहाँ से पढ़ेंगे? केरल से रिलेट कर सकते हो। आगे चलते हैं। S three N eight bird flu से दुनिया में इंसान की पहली मौत हुई है, कहाँ हुई है? तो चाइना में ये हुई है। छप्पन वर्षीय एक व्यक्ति की निधन झोंगशान शहर में हुई है। तो डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक S three N eight avian influenza से किसी इंसान की मौत का ये पहला केस है जो कि चाइना में देखने को मिला है। हालांकि वायरस ये खुद ही है जो कि पूरी दुनिया में फैला रहा है और यहाँ पहली मौत दर्ज की गई है S three N eight bird flu के कारण। चाइना एरिया वाइज एशिया का सबसे बड़ा देश है। क्या हम कह सकते हैं कि पॉपुलेशन वाइज दुनिया का सबसे बड़ा देश है? हम भाई जब से हम लोगों ने स्कूल टाइम से पढ़ा है कि पॉपुलेशन के मामले में चाइना में सबसे ज्यादा आबादी है, लेकिन January में जो वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट रिलीज की गई है इसके अनुसार अभी जनसंख्या के मामले में भारत ने पीछे छोड़ा है चाइना को, तो जनसंख्या के मामले में चाइना भारत के बाद है। अब इसकी कैपिटल हो जाएगी बीजिंग, जहां शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर हो जाएगा। यही साइड में ना एक शहर है संघाई, जो कि यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है, यहाँ न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है। इसी न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया मेंबर कौन बनने जा रहा है? मिस्र, यानी कि इजिप्ट। ये भी करंट का ही फैक्ट है। हाइड्रोजन से चलने वाली दुनिया की पहली ट्रेन तो चाइना जर्मनी ने लॉन्च की, लेकिन हाइड्रोजन से चलने वाली एशिया की पहली ट्रेन ये चाइना ने लॉन्च करी थी। ठीक है, अब ऑप्शन की तरफ चले हम तो इसी डब्ल्यू एच ओ के द्वारा अभी हाल ही में अजरबैजान और ताजिकिस्तान को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया था। जो कनाडा है ना, ये प्लांट बेस्ड कोरोना वैक्सीन को मान्यता देने वाला दुनिया का पहला देश बना था। इस वैक्सीन का नाम था कोविफेंज। आगे चलते हैं। किस राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय को ओबीसी वर्ग में शामिल करने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो इसमें से मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने ऐसा फैसला किया है कि अब ट्रांसजेंडरों को ओबीसी कैटेगरी में रखा जाएगा और जितनी भी योजनाएं होती इसका फायदा इन्हें एज अ ओबीसी मिलेगा। ठीक है, तो मध्य प्रदेश की राजधानी हो जाएगी भोपाल, और भोपाल से दिल्ली के बीच में अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने नई वंदे भारत ट्रेन लॉन्च करी है। भोपाल में ही भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक है और भोपाल में ही कमलापति रेलवे स्टेशन है जो कि भारत का पहला वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन हो जाएगा। कुछ याद करो, दो दिन पहले मैंने बताया था उज्जैन का प्रिंट, ग्वालियर का कालीन, डिंडौरी की गोंड पेंटिंग, क्या मिला है? जीआई टैग मिला। इसके और पहले क्या देखा हमने? मुरैना का गजक, रीवा का सुंदरजा आम, इन्हें जीआई टैग मिला। हाल फिलहाल के ये करंट अफेयर के फैक्ट हो गए आप लोगों के, ठीक है। अब इंदौर भारत का सबसे स्वच्छ शहर यही है, खान नदी के किनारे बसा हुआ है। खंडवा में नर्मदा नदी पर दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट ये बनने जा रहा है, ठीक है। आ, कान्हा, किसली, पेंच, पन्ना, माधव, सतपुड़ा, वन विहार, फौजदिली, सभी जो नेशनल पार्क आप पढ़ते हैं मध्य प्रदेश से ही रिलेट करके पढ़ते हैं, ठीक है। अदर ऑप्शन की बात करूं तो रिसेंटली जो जस्टिस इंडिया रिपोर्ट रिलीज की गई है ना, तो जस्टिस इंडिया रिपोर्ट में न्याय देने के मामले में जो राज्य टॉप पर है ये कर्नाटक हो जाएगा। केरल के बारे में यदि मैं बात करूं, केरल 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 क्या पढ़ा है हमने केरल से? सर्वाधिक जीआई टैग। इसके अलावा चलो जीआई टैग नहीं रिलेट करोगे, साक्षरता के मामले में जो शिक्षा मंत्रालय ने रिपोर्ट रिलीज की है साक्षरता के मामले में केरल टॉप पर, बिहार सबसे लास्ट में। मनरेगा के तहत सबसे अधिक, मनरेगा के तहत सबसे अधिक मजदूरी प्रोवाइड कराने वाला जो राज्य है, मनरेगा सर्वाधिक मजदूरी यही दे रहा है। कितनी दे रहा है ये आप लोग बताएंगे, ज्यादा दिन नहीं हुए बताए हुए, मजदूरी कितनी दे रहा है ये बताइए। आगे चलते हैं। अभी हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडेक्स रिपोर्ट 2023 जारी की गई। इसके अनुसार एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निवेश करने वाले देशों की लिस्ट में भारत को क्या स्थान दिया गया है, तो आप देखिए एक दो तीन चार पाँच छह, भारत को इसमें छठवें स्थान पर रखा गया है, ठीक है। एक सेकेंड, ये पेन डिस्कनेक्ट हो गया, माफ कीजिएगा, एक सेकेंड बस। अच्छा एक सेकेंड, एक सेकेंड, यहाँ पर मैंने गलत बता दिया। 2022 ये वाली रिपोर्ट है ना, एक दो तीन चार पाँच, छठवा नहीं है, माफ कीजिएगा, मैं प्रीवियस इंडेक्स प्रीवियस रैंकिंग पढ़ रही थी। ये भारत का स्थान इसमें कौन सा हो जाएगा? पांचवें स्थान पर 2022-23 की रिपोर्ट के अनुसार है ये, ठीक है। ये ये सही आंसर हो जाएगा इसका। चलो, तो ये रिपोर्ट जारी किसने की है? स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा। इसमें पहला स्थान अमेरिका को दिया गया है। हालांकि ये अमेरिका के इंस्टीट्यूट के द्वारा जो रैंकिंग रिलीज की जाती है, पता नहीं क्यों अपने आप को ही टॉप पर रखता है। For example cyber security index भी इसने जारी किया था, है ना। तो फिर नहीं नहीं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, इसमें भी इसने खुद को टॉप पर रखा था। हालांकि साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में अमेरिका टॉप पर है, इंडिया की रैंकिंग दसवीं है। कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्स मैं आप लोगों को बता देती हूँ जो कि याद होने चाहिए, एग्जाम में इनसे पूछा जाता है। हैप्पीनेस इंडेक्स में देखिए जो कंट्री टॉप पर है ये तो फिनलैंड है, पढ़ें आप। इंडिया किस स्थान पर है भाई? तो अब 126 में है। पीस, शांति के मामले में यदि हम बात करें तो आइसलैंड दुनिया का सबसे शांत देश है, इंडिया की रैंकिंग 135 है।
जेंडर गैप, इसमें भी आइसलैंड टॉप पर है। जेंडर गैप इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग 135 हो जाएगी। करप्शन के मामले में यदि मैं बात करूं, करप्शन डेनमार्क टॉप पर है, यानी कि सबसे कम करप्शन यही है। इंडिया की रैंकिंग 85 हो जाएगी। और प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, इंडिया की रैंकिंग 150 है, टॉप पर नॉर्वे है। एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स 180 कंट्री के बीच सर्वे था, इंडिया को सबसे लास्ट में 180 में रखा गया, इसमें टॉप पर जो कंट्री है ये हो जाएगी डेनमार्क। तो इतना डिस्कशन काफी था यहाँ से। आगे चलते हैं, भारत की पहली semi high speed regional rail service है जो, इसका नाम बदला गया है और बदल करके या, ये क्या कर दिया गया है, ये कर दिया गया है रेपिडेक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देश की पहली semi high speed regional rapid rail transit system, इसी का नाम अब क्या हो गया है, रेपिड एक्स। ठीक है, तो रेपिड एक्स में मतलब कि रैपिड का क्या मतलब हुआ, रैपिड का मतलब, अच्छा अच्छे से लिख देती हूँ वरना सोचेंगे जल्दी जल्दी में क्या ही राइटिंग लिख रही हूँ आज। रैपिड एक्स, तो इसमें रैपिड का क्या मतलब हुआ, रैपिड का मतलब हुआ गति या प्रगति, गति या प्रगति। और एक्स का मतलब है नया युग या नई पीढ़ी, एक्स का मतलब इसमें नई पीढ़ी, इससे ये संबंधित हो जाएगा। ठीक है, अब तक इसे regional rapid rail transit system बोला जा रहा था, अब नाम बदल दिया गया है। तो ये जो आरआरटीएस है, रैपिड रेल ट्रांजिट सर्विस, इसका जो कॉरिडोर है गलियारा बयालीस सॉरी बयालीस नहीं एट्टी टू किलोमीटर लंबा होगा और ये औसतन 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी। वैसे इसकी जो क्षमता है 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने की है। दिल्ली और मेरठ को ये कनेक्ट करेगा, मतलब कि दोनों के बीच जो यात्रा का समय लगता है इस यात्रा के समय को ये कम कर सकेगा। दिल्ली से मेरठ तक इसमें 24 स्टेशन बनने जा रहे हैं। भारत की पहली नेत्रहीन महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन बनी है? ये बनी है सुषमा पटेल। तो इसमें नाम ही बस याद रखें, इसमें ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं। ये मध्य प्रदेश से संबंधित है। सानिया मिर्जा आप लोगों को याद होगी, पहली मुस्लिम महि-, पहली मुस्लिम पायलट बनी थी, महिला मुस्लिम पायलट। अगला क्वेश्चन है महाराष्ट्र भूषण अवार्ड तो 2023 का मिला है दत्तात्रेय नारायण धर्माधिकारी को। ठीक है, इसमें इन्हें एक पदक, स्मारक और 25 लाख रुपए नगद पुरस्कार दिया जाएगा। अ, समाज के हित में इन्होंने कार्य किए हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल लिखे हैं, जैसे कि चिकित्सा सेवकों का आयोजन, बच्चों को ट्रेनिंग देना, वयस्कों के लिए साक्षरता केंद्र, ग्रीनरी को बढ़ावा देना। तो इन सभी उपलब्धियों के लिए इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। महाराष्ट्र का सर्वोच्च महाराष्ट्र भूषण। वैसे 2022 का पूछा जाए तो अप्पा साहेब को सम्मानित किया गया। वैसे ही केरल का सर्वोच्च सम्मान केरल ज्योति से सम्मानित किए गए एम टी वासुदेवन नायर।
और असम का सर्वोच्च सम्मान 2023 का मिला है डॉक्टर तपन सैकिया को, पिछला मिला था रतन रतन टाटा जी को। लास्ट का प्रश्न मैंने रिविजन कर रखा है, चुनाव आयोग द्वारा किस राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल का दर्जा दिया गया है? तो ये आम आदमी पार्टी है जिसके नेता अरविंद केजरीवाल है। टोटल अब राष्ट्रीय दलों की संख्या भारत में छह है। इस क्वेश्चन को बहुत डिटेल में नहीं डिस्कस करूंगी क्योंकि दो दिन पहले, तीन दिन पहले ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। टोटल अब जो देश में राष्ट्रीय दल हैं ये है बीजेपी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बीएसपी है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी है, नेशनल पीपल्स पार्टी है और अभी आम आदमी पार्टी बन गई है। कल मैंने पूछा था एप्पल बीकेसी किस शहर में ओपन किया है? ये मुंबई में। आज का सवाल है, केंद्रीय कानून मंत्री ने भारतीय संविधान का पहला डोगरी संस्करण लॉन्च किया है। डोगरी किस केंद्रीय केंद्र शासित प्रदेश में बोली जाने वाली भाषा है? सारा डिस्कशन हो गया, सब कुछ बता दिया। भाई मैं अपने ऑफिशियल Telegram चैनल का नाम तो बताना ही भूल गई, यह है kalyanimam ऑफिशियल। कई सारे चैनल आपको मिलेंगे, ऑफिशियल मेरा चैनल वही है जिसके सब्सक्राइबर लगभग साढ़े पैंतीस हजार हैं अभी, वो मैं ही ऑपरेट कर रही हूँ। डेली की क्विज पीडीएफ के लिए आप मुझे वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.